कोरोना संक्रमण का दौर है, प्रदेश में संक्रमण की रफ्तार को रोकने के लिए लॉकडाउन लगाया हुआ है, लेकिन इस लॉकडाउन की वजह से कई ऐसे लोग हैं जिनके खाने की दिक्कतें पैदा हो गई, क्योंकि रोज़गार का उनके संकट आ गया। ख़ासतौर से मजदूर वर्ग या कहें कि दिहाड़ी मजदूर जो कि हर दिन अपनी मजदूरी के साथ में अपना पेट पालते थे, आज उनके सामने इस तरह की दिक्कत आ गई। लेकिन इस संकट के वक्त भी कई लोग ऐसे हैं जो एक भामाशाह के रूप में कह लीजिए या भगवान के रूप में कह लीजिए कि वो उनकी मदद के लिए आ गए हैं। ऐसे ही एक परिवार से मिलाएंगे आपको जो पिछले सवा साल से, हम इसलिए सवा साल के ऊपर इंगित कर रहे हैं क्योंकि जब से पहला कोरोना संक्रमण का दौर शुरू हुआ था, जब से लॉकडाउन लगा था, तब से ही ये परिवार इसी तरह से अपने दस बाई दस के कमरे में बैठ के और खाना तैयार करता है उन लोगों के लिए जिनके पास में रोज़गार नहीं है, वो फुटपाथ पर रहते हैं। पत्नी है उनकी, उनके साथ उनकी बेटी है, बेटा है और ख़ुद मेहरा जी हैं। मेहरा जी हाईकोर्ट के वकील हैं, पत्नी घर पे इनके साथ पूरे देती हैं और दोनों सुबह शाम यहाँ से खाने के पैकेट इसी तरह से पैक करके और जो फुटपाथ पर रहने वाले लोग हैं या जो कच्ची बस्तियों में रहते हैं उन तक ये खाना पहुँचाते हैं। एक बार बात करते हैं और समझते हैं कि किस तरीके से ये अभियान इनका लगातार जारी है। सर, क्योंकि हम पहली जब कोरोना की पहली लहर थी उस वक्त भी आपसे मुलाकात करी थी और उस वक्त भी हमने देखा था कि आप किस जज्बे के साथ में लोगों की सेवा कर रहे हैं। पिछले सवा साल से बीच में लॉकडाउन हटा, लेकिन आपका ये जो अभियान है वो बंद नहीं हुआ।
नहीं, देखो, पिछले जो कोरोना काल चला था उस समय जो है ना, उस समय मानव प्राणी मात्र है जो भूख से ज़्यादा त्रस्त था, लेकिन इस कोरोना काल के अंदर क्या है कि इमरजेंसी, मेडिकल इमरजेंसी ज़्यादा थी, लेकिन उसके कोरोना काल जो ही बढ़ा उसके बाद में लोगों की जितनी ज़रूरतमंद थी उनको समस्या खड़ी हुई। और फिर हम लोग पिछले सवा साल से बीच में जब कोरोना टाइम खत्म हुआ था उसके बीच में भी हम लोग काम करते आ रहे थे जिनको ज़रूरतमंदों को, जिनका काम नहीं लगा था। और अब जब से कोरोना जो लहर आई है सेकंड, उसके बाद में हम एवरीडे लोगों तक पहुंच रहे हैं, खाना बनाते हैं हम लोग घर पे और घर पे बना करके और हम साथ साथ चलते हैं हम लोग। इसके अलावा रसद सामग्री है वो भी हम लोग तैयार करते हैं और रसद सामग्री देते हैं हम लोग। किट जहाँ से भी सूचना आ जाती है हम लोग वहाँ तक भेज भेज पाते हैं ज़रूरतमंदों को ऑन कॉल पर भी। और सबसे बड़ी बात सबसे बड़ी बात यह है कि बीस से पच्चीस पैकेट हम लोग एवरीडे हम राजस्थान हेल्थ यूनिवर्सिटी में भी भेज भेज पा रहे हैं, जो कि बाहर से गांव से कोई पेशेंट आके एडमिट है और उनके अटेंडेंट है, उनको हम बराबर ऑन कॉल भेजते हैं। जैसे कभी बीस पैकेट, कभी तीस पैकेट, कभी पच्चीस पैकेट को, कोई भी कनेक्ट होता है, ये जैसे पैकेट ये ये हैं, ये पैक कर रखे हैं, अभी शाम को फ़ोन आ जाएगा, पैकेट पैक करके फिर वो ले जाएंगे। पैक है ऐसे कैसे फिर वो अपने आप सेंटर पर ले जाएंगे। शेष पैकेट्स है जिसको हम लोग जो भी ज़रूरतमंद जितने भी हैं, मजदूर है, ठेली ठेले वाले, उन तक उन तक हम भेजते हैं।
बिल्कुल, और इनके साथ में जिस तरीके से इनकी पत्नी पूरी शिद्दत के साथ में इनके साथ लगी हुई, एक बार इनसे बात करते हैं। मैम, क्योंकि हम लगातार आपको देख रहे हैं, आप इसी तरह से हर दिन इस काम में लगे हुए हैं लोगों की तक खाना पहुंचाने के लिए।
किस तरह का प्रयास है, कितने लोगों तक रोज आप लोग पहुंचते हैं?
आ, सर प्रयास अब आप देख ही रहे हैं कि हम लगे हुए हैं और डेढ़ सौ दो सौ आदमी के करीब तक हम रोज़ाना पहुँचते हैं। और पिछले साल का आ, पिछले साल हम पर डे कम से कम साढ़े आठ सौ आदमी पर डे के हिसाब से हम पहुँचते थे। ये।
अच्छा, अभी तो लोगों का भी सहयोग मिल रहा होगा आपको इस काम में।
सर महीने भर तक तो हम अपने हिसाब से चले थे और दस दस पाँच दिन से ही इन लोगों का सहयोग मिलने लगा है हमें। जैसे कि ये परचूनी का सामान है, कुछ थोड़ा बहुत आर्थिक सहयोग है, बाकी ये परचूनी का सामान है पच्चीस छब्बीस तारीख से मिलने लगा। बाकी हम अपने हिसाब से चल रहे थे एक महीने तक।
बिल्कुल, ये निश्चित रूप से जब तक इनसे हुआ ये अपने स्तर पे कर रहे थे, लेकिन जब ये लोगों के पास जानकारी पहुंचने लगी, लोग जब इनके संपर्क में आने लगे, लोगों ने देखा कि किस तरीके से पति पत्नी रोज एक्टिवा लेकर उस गाड़ी के ऊपर एक थैली में लोगों तक खाना पहुंचा रही है, तो लोगों का, का जो सहयोग भी अब इनके साथ जुड़ने लगा है। और ये बड़ी बात है कि पिछले सवा साल से नियमित रूप से ज़रूरतमंद लोगों तक खाना पहुंचाना किसी भी तरह से, क्योंकि हर दिन वो लोग जो है वो एक वक्त के साथ में इंतज़ार करते हैं। सुबह के जब नौ दस बजते हैं तो वो इंतज़ार करते हैं कि एक गाड़ी आएगी जिस पे एक पति पत्नी आएंगे और उनके लिए खाना लेकर आएंगे। शाम को भी यही स्थिति कि चार से पाँच या कहीं छः बजते बजते वो लोग इंतज़ार करते हैं कि कोई आएगा तो उनके लिए खाना लेकर आएगा। उनकी उम्मीद नहीं टूटे, इसीलिए लगातार जो ये मेरा फैमिली है वो इन लोगों की मदद में लगी हुई है। सहयोगी विजेंद्र के साथ जसवंत सिंह, ETV Bharat, Jaipur.